Australia का दूसरा Test हुआ कमाल, एमसीसी ने मचाया बवाल। सही सुना आपने, Ashes का दूसरा Test लॉर्ड्स में खेला गया था और पांचवें दिन बहुत ही ज्यादा हंगामा हुआ है। मैं बता दूं आपको, बेस्ट्रो के रनआउट पर बहुत बड़ा बवाल बन चुका है। वहां की जो जनता है बहुत ही ज्यादा दुखी हो गई थी उनके रनआउट होने पर। यह पूरी कहानी क्या है वो मैं आपको शुरू से बताता हूं। जैसे ही आप देखेंगे कैमरन ग्रीन ने गेंद कराई तो बेस्ट्रो ने वो गेंद छोड़ दी, विकेट कीपर के पास आई और बेस्ट्रो बात करने चले गए बेन स्टोक्स के बाद। जैसे ही वो बाहर निकले वहां से एलेक्स कैरी ने उनको रन आउट कर दिया और वहां पर वो आउट करार कर दिए गए। उसके बाद जो है बेन स्टोक्स भी काफी हैरान थे, पैट कमिंस भी हैरान हो गए कि आखिर में हुआ क्या है। जैसे ही रन आउट करार कर दिया गया उसके बाद बेन स्टोक्स ने अंपायर से भी झगड़ा करा कि ये फैसला आप कैसे ले सकते हैं, लेकिन जैसे ही बेस्ट्रो रन आउट होते हैं उसके बाद असली बवाल शुरू होता है, क्योंकि वहां की जनता उन्हें धोखेबाज बोलना शुरू कर दिया था। बहुत ही कुछ भला बुरा कहा है उनकी टीम को, ऑस्ट्रेलिया की टीम को, लेकिन उसके बावजूद ऑस्ट्रेलिया की टीम ने धैर्य रखा। लेकिन असली कहानी तब शुरू होती है जब जो है ऑस्ट्रेलिया की टीम वहां ड्रेसिंग रूम में जाती है और वहां पर उनका झगड़ा शुरू होता है। अगर इस पूरे रनआउट की कहानी बताएं आपको तो वो ये है, बावनवें ओवर में बेस्ट्रो को रनआउट किया गया, 57 ओवर में लंच किया गया। खिलाड़ी जब ड्रेसिंग रूम के लिए जा रहे थे तब बहसबाजी शुरू हुई, धोखेबाज तक कह दिया और बदतमीजी शुरू कर दी। डेविड वार्नर और उस्मान ख्वाजा के साथ बहुत बुरा बर्ताव शुरू कर दिया। एमसीसी ने एक्शन लेते हुए तीन सदस्यों को सस्पेंड कर दिया है। अब यहां मैं आपको बता दूं तो एमसीसी ने काफी बदतमीजी करी ड्रेसिंग रूम में उस्मान ख्वाजा के साथ, डेविड वार्नर के साथ, क्योंकि जैसे उस्मान ख्वाजा और डेविड वार्नर और ऑस्ट्रेलिया की टीम ड्रेसिंग रूम के लिए निकल रही थी तो वहां लॉन्ग रूम में एमसीसी के सदस्य थे और वहां जो है वो उनसे बहसबाजी उन्होंने शुरू कर दी, हाथापाई शुरू कर दी और कहीं ना कहीं उन्हें धोखेबाज का बहुत ही कुछ बोला बुरा कहा है। उसके बाद जो है एमसीसी ने एक्शन भी लिया और यहां पर तीन जनों को सस्पेंड कर दिया है और इसकी सफाई पर एमसीसी ने यह बयान दिया है, ऑस्ट्रेलियाई प्लेयर्स को गाली देने वाले और हाथापाई करने वालों पर जांच की जाएगी। यही नहीं, एमसीसी ने तीन सदस्यों को सस्पेंड भी कर दिया है। अगर आप पिक्चर भी देखेंगे ध्यान से तो वहां उस्मान ख्वाजा ने पहले लड़ाई शुरू नहीं करी थी, वो शुरुआत से ही बहुत आराम से बात कर रहे थे, लेकिन जब उन पे आरोप लगना शुरू हुए तब वो थोड़े से गुस्सा हो गए और उन्होंने लड़ाई शुरू कर दी वहां। और हाल ही में अभी उस्मान ख्वाजा ने एक चैनल में इंटरव्यू देते हुए ये बात बोली है कि वो लॉर्ड्स को बहुत ही बढ़िया ग्राउंड मानते हैं। उनके हिसाब से ये मानना है कि वहां का जो क्राउड है बेस्ट क्राउड है और कहीं ना कहीं वहां के जो सदस्य है बहुत अच्छे हैं। लेकिन उस दिन जो हुआ, जो पांचवें दिन उनके साथ हुआ है, बहुत ही बुरा हुआ है, बदतमीजी करी गई है, आपत्तिजनक बातें कही गई हैं और जब उन पे आरोप लगना शुरू हुए उन आरोपों को साफ करने के लिए वो जवाब दे रहे थे और वहीं पर हाथापाई शुरू हो गई थी। अब यहां पर देखना पड़ेगा कि आगे क्या मामला होता है, क्योंकि अभी दूसरा Test ही खत्म हुआ है, अभी तीन Test और बच रहे हैं और कहीं ना कहीं अगर ऐसी कोई हरकत इंग्लैंड करता है तो फिर क्या ऑस्ट्रेलिया की तरफ से जवाब रहेगा, यह भी देखना पड़ेगा। कमेंट्स में बताएं आप इसके बारे में क्या सोचते हैं। साथ-साथ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।